Hello everyone, welcome to fix guideline. इस सेशन के अंदर अध्ययन करेंगे राजस्थान के पशु मेले और देखते हैं इस सेशन के अंदर कि राजस्थान के पशु मेले कौन आयोजित करवाता है, यानी कौन सा विभाग आयोजित करवाता है और कितने मेले करवाता है और कौन कौन से जो मेले हैं किस नस्ल के लिए फेमस हैं और या कहाँ के ये मेले फेमस हैं। तो ये तमाम जानकारी अपन इस सेशन के अंदर अध्ययन करेंगे। चलो शुरू करते हैं इस सेशन को। तो पशुपालन विभाग की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन और इनका मुख्यालय कहाँ पे है? जयपुर में। तो राजस्थान में वैसे तो ढाई सौ से अधिक पशु मेला प्रतिवर्ष आयोजन किया जाता है, लेकिन पशुपालन विभाग द्वारा हर साल दस राज्य स्तरीय पशु मेले आयोजित किए जाते हैं। और कौन कौन से मेले हैं वो दस देखो। पुष्कर के अंदर अजमेर में ये मेला आयोजित होता है जो कार्तिक मेला के नाम से जाना जाता है, ये गिर नस्ल के लिए फेमस है। करौली के अंदर महाशिवरात्रि हरियाणवी नस्ल के लिए फेमस। मलीनाथ तिलवाड़ा बाड़मेर में थारपारकर कांकरेज नस्ल के लिए फेमस। गोमती सागर झालरा पाटन या झालावाड़ ये मालवी नस्ल के लिए। चंद्रभागा झालरा पाटन झालावाड़ ये मालवी नस्ल के लिए। श्री बलदेव ये मेड़ता सिटी नागौर या नागौरी नस्लों के लिए। वीर तेजाजी या परबतसर ये भी नागौरी नस्लों के लिए। बाबा रामदेव ये नागौर के अंदर ये भी नागौरी नस्ल के लिए। तो कुल मिलाकर सबसे ज़्यादा जो पशु मेले कहाँ लगते हैं तो नागौर में लगते हैं, यही भी याद करना। जसवंत ये भरतपुर के अंदर ये भी हरियाणवी नस्ल के लिए। गोगामेड़ी गोगामेड़ी हनुमानगढ़ यानी ये हरियाणवी नस्ल के लिए मेले लगते हैं। अब एक एक जो मेले हैं उसको डिटेल से पढ़ेंगे कि कौन सा मेला की क्या खास बात है या कौन सी विशेषता है। तो सबसे पहले देखते हैं कार्तिक पशु मेला। इस मेले को पुष्कर अजमेर में ये मेला भरता है। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला है। ये मेला कार्तिक माह में आयोजित होता है, इसलिए इसे कार्तिक पशु मेला कहा जाता है। ये राजस्थान का रंगीला मेला है और यहाँ पर देश और विदेशी सबसे ज़्यादा पर्यटक यहीं आते हैं। और ये अजमेर में उन्नीस सौ तिरसठ में आरंभ हुआ और ये गिर नस्ल के लिए यानी फेमस है। अगला महाशिवरात्रि पशु मेला, ये करौली में आयोजित और उन्नीस सौ उनसठ से आरंभ होता है। यह मेला फाल्गुन कृष्ण सिक्स या कह सकते हैं कि छः से या षष्ठी और फाल्गुन कृष्ण यानी चौदस को आयोजित किया जाता है। यह मेला महाशिवरात्रि के ऊपर पर आयोजित किया जाता है, इसलिए इस मेले को महाशिवरात्रि पशु मेला कहा जाता है। ये हरियाणवी नस्ल के लिए प्रसिद्ध है। ये मेले उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा के व्यापारी यहाँ पे पशु को यानी कह सकते हैं खरीदते हैं और बेचते हैं। मल्लीनाथ पशु मेला ये तिलवाड़ा बाड़मेर में या बालोतरा, ठीक है ना, वर्तमान तो बालोतरा अलग हो गया वैसे। और ये मेला विक्रम संवत चौदह सौ इकतीस को प्रारंभ होता है। यह मेला चैत्र कृष्ण एकादशी से चैत्र शुक्ल एकादशी तक यानी अप्रैल महीने में बढ़ता है। ये थारपारकर नस्ल के लिए फेमस है और राजस्थान का सबसे प्राचीन पशु मेला यही है। लूणी नदी के किनारे बढ़ता है। राजस्थान सरकार के पशुपालन विभाग द्वारा पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में राज्य स्तरीय दर्जा मिला उसे। और मलीनाथ पशु मेला वीर योद्धा रावल मलीनाथ यानी जोधा राव जोधा के वंशज हैं। और समर्ती में आयोजित किया जाता है। और इस पशु मेले में सांचौर नस्ल और कांकरेज नस्ल के बैल और मलानी नस्ल के घोड़े, ऊँट की भी बिक्री होती हैं। विक्रम संवत 1831 में मल्लीनाथ की गद्दी पर आश्रित होने के शुभ अवसर पर एक विशाल समारोह का आयोजन किया गया था। उस समय से ये मेला लगता है। गोमती सागर पशु मेला ये झालरापाटन यानी झालावाड़ और मालवी नस्ल के लिए फेमस है और उन्नीस सौ अट्ठावन से ये प्रारंभ हुआ और यह मेला वैशाख शुक्ल त्रयोदशी से ज्येष्ठ कृष्ण पंचम तक ये मेले लगता है। ये मालवी नस्ल के लिए फेमस है और ये मेला हाड़ौती अंचल का सबसे बड़ा मेला है। नेक्स्ट देखते हैं चंद्रभागा पशु मेला, ये भी झालावाड़ में लगता है और ये लगभग सेम ही है, यानी अपन गोमती सागर पड़ा वो सेम का सेम ही है, यही है और ये भी मालवी नस्ल के लिए प्रसिद्ध है। और नेक्स्ट देखते हैं बलदेव पशु मेला, ये नागौर में आयोजित होता है। ये बलदेव राम मिर्धा की स्मृति में मेड़ता सिटी से उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रारंभ हुआ और बलदेव पशु जो मेला है चैत्र शुक्ल एकम से पूर्णिमा तक अप्रैल तक यानी आयोजित होता है। ये नागौरी नस्ल के लिए फेमस है और सत्तावन में राज्य स्तरीय पशु मेला का दर्जा मिला। और श्री पशु आ, मेला है ये ये बलदेव श्री पशु मेला के नाम से प्रसिद्ध है और ये किसान नेता श्री बलदेव रामजी मिर्धा की स्मृति में उन्नीस सौ उनचास को राज्य का पशुपालन विभाग द्वारा आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट वीर तेजाजी पशु मेला, ये पर्वतसर में लगता है और ये मेला श्रावण पूर्णिमा से भाद्र अमावस्या तक लगता है। ये नागौरी नस्ल की फेमस है और ये मेले राज्य सरकार को बहुत अधिक आमदनी देता है, या कह सकते हैं कि राजस्थान का सबसे बड़ा मेला कौन सा है तो ये मेला है। और यह मेला लोक देवता वीर तेजाजी की याद में आयोजित होता है और इस मेले में नागौरी बैल और बीकानेर ऊँटों की बिक्री होती है और ये भी पशुपालन विभाग द्वारा आयोजित होता है। अगला रामदेव पशु मेला, ये भी नागौर के मानासर गांव में आयोजित होता है और सबसे पहले आरंभ किसने किया था? महाराजा उमेद सिंह ने और उन्नीस सौ अट्ठावन में ये आरंभ किया था। और माँ श्री शुक्ल दशमी से फाल्गुन कृष्ण पंचम तक यानी ये मेला बढ़ता है। मारवाड़ के नरेश स्वर्गीय श्री उमेद सिंह जी को इस मेले का प्रणेता माना जाता है और ये नागौरी नस्ल के लिए फेमस है। जसवंत पशु मेला, ये भी भरतपुर में आयोजित होता है। ये मेला आश्विन शुक्ल पंचम से आश्विन शुक्ल चौदस तक यानी अक्टूबर को ये लगता है। ये भी हरियाणवी नस्ल के लिए फेमस है। गोगोड़ी में पशु मेला, ये भी गोगामेड़ी हनुमानगढ़ में लगता है। ये गोगामेड़ी पशु मेला श्रावण पूर्णिमा से भाद्र पूर्णिमा तक मेला बढ़ता है। ये हरियाणवी नस्ल के लिए प्रसिद्ध है। और राजस्थान का सबसे लंबा पशु मेला कौन सा है? तो ये गोगामेड़ी पशु मेला है।
अन्य पशु मेले देते हैं, ये वे जो पशुपालन विभाग द्वारा आयोजित होते हैं दस राज्य स्तरीय मेले। इसके अलावा कौन कौन से पशु मेले जो प्रसिद्ध हैं? एक तो है बहरोड पशु मेला, तो कोटली पुतली बहरोड में वर्तमान में है, वैसे तो ये अलवर जिले में आता था और ये मुर्रा नस्ल के लिए प्रसिद्ध है। सेवड़िया पशु मेला ये रानीवाड़ा जालोर वर्तमान में सांचौर में, तो राजस्थान का सबसे प्रसिद्ध मेला है ये। कांकरेज नस्ल की गाय और मुर्रा नस्ल की भैंस का क्रय विक्रय यहाँ पे किया जाता है और राजस्थान राज्य की सबसे बड़ी दुग्ध डेयरी के लिए यानी फेमस है ये, ये याद कर लेना भाई। ब्रह्माणी माता का मेला ये सोरसण बारह में लगता है। ये पशु मेला गधों के लिए प्रसिद्ध है। और गधों का अन्य मेला और कहाँ लगता है? तो गधों का मेला या खलखानी माता का मेला ये लूणियावास जयपुर में लगता है और ये भी आश्विन शुक्ल सातवीं से और ग्यारह तक, और ये गधों के लिए भी फेमस है, तो ये याद कर लेना भाई, खलखानी माता का मेला ये जयपुर में है। अगला आमेट पशु मेला ये राजसमंद में, चंद्रसेन पशु मेला ये टोंक में, बसंती पशु मेला ये रूपवास भरतपुर के अंदर आयोजित होते हैं। तो टोटल जितने भी जो हमारे पशु से संबंधित मेले थे वो टोटली इस सेशन के अंदर अध्ययन कर चुके हैं। इस सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।